हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है भारतीय प्रधानमंत्री के प्रधानमंत्री तथा उनसे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन, ठीक है। 18वीं लोकसभा चुनाव में भाजपा सबसे बड़े दल 240 सीट प्राप्त कर कर तीसरी बार सरकार बनाने जा रही है, जिसके चलते narendra Modi 8 जून को तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। हालांकि ये जो गठबंधन सरकार है वो एनडीए की होगी। इसके साथ ही 3 बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने वाले वो चौथे प्रधानमंत्री बन गए हैं। पहले जो प्रधानमंत्री थे वो नेहरू थे, दूसरी जो थी इंदिरा गांधी थी और जो तीसरे थे वो थे अटल बिहारी वाजपेयी। अब सबसे अधिक जो कार्यकाल रहा था वो प्रधानमंत्री कौन-कौन से हैं? पहले जवाहरलाल नेहरू, उनका जो कार्यकाल था 16 साल 286 दिन था। कार्यकाल में मरने वाले ये पहले प्रधानमंत्री थे। सेकंड इंदिरा गांधी 15 साल 350 दिन इनका कार्यकाल था। पहली महिला प्रधानमंत्री कार्यकाल में मरने वाली ये थी, तीसरी प्रधानमंत्री थी, ठीक है। दूसरे लाल बहादुर शास्त्री थे। इंदिरा गांधी के खिलाफ सबसे ज्यादा बार यानी कि 15 बार अविश्वास प्रस्ताव जो था वो जारी किया गया था। नर-, थर्ड नंबर पर कौन आते हैं? narendra Modi, 10 साल 10 दिन और अभी तक जारी हैं, जो कि 8 जून को शपथ लेंगे। चौथे नंबर पर कौन आते हैं? मनमोहन सिंह, उनका कार्यकाल कितना था? 10 साल से 10 साल 4 दिन। पांचवें पर आते हैं अटल बिहारी वाजपेयी, 6 साल और 80 दिन। अब सबसे छोटा कार्यकाल किस किस का रहा है वो इस प्रकार है। पहले है चौधरी चरण सिंह, 170 दिन थे उनके, इन्होंने कभी संसद में भाग नहीं लिया था। सेकंड जो कार्यकारी प्रधानमंत्री थे गुलजारी लाल नंदा, उनका 26 दिन था। ये 13-13 दिन के हिसाब से यानी कि 26 दिन के हिसाब से इनका कार्यकाल रहा था। सबसे अधिक उम्र के जो प्रधानमंत्री थे वो थे मोरारजी देसाई, यानी कि उनकी एज जो थी 81 वर्ष थी, ठीक है। तो उन्होंने अपने कार्यकाल में ही इस्तीफा दे दिया था। सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री कौन थे? राजीव गांधी थे, जिनकी, अ, आयु कितनी थी? 40 वर्ष थी, ठीक है। 9 जो प्रधानमंत्री हैं जिन्हें भारत रत्न भी मिल चुका है, उनमें से वो कौन-कौन से हैं? एक थे जवाहरलाल नेहरू, दूसरे थे लाल बहादुर शास्त्री, तीसरी थी इंदिरा गांधी, चौथे थे राजीव गांधी, पांचवें थे मोरारजी देसाई और छठे थे ला-, गुलजारी लाल नंदा और जो पन-, 2015 में थे अटल बिहारी वाजपेयी। 2024 में ये दो को मिला है। पहले हैं पीवी नरसिम्हा राव, दूसरे हैं चौधरी चरण सिंह। ये लिस्ट है prime minister of india जिनके कार्यकाल कब से कब तक चले हैं, इसके बारे में आपको इस स्लाइड से पता चल, चल सकता है। ये पिक आपको दे रखी है, ठीक है। Thank you so much.